कुल्विंदर सिंग मलोट दुआरा अनुवादित पुस्तक मैं लक्षमी मैं हीजडा दा स्तार वांग बाकी बार पापा दे मुँदे अलसर दा पता लागया सी जो बुलां दे अंदरवार सी जेडा ठीक नी सी हो रहां असी टेस्ट करवाये थे बहुत फैल चुका सी पापा मुँदे कैंसर कारण खत्रे विच सान क्योंकि दास सालां तों ही पान गुटका दिया दी सान टेस्टा, बाइपसीज, सरजरियां, केमो थारपी दी अट्टूट लड़ी चल पर असी उना दी इन्ही ज्यादा पीड नू सैन नी कार सकदे सी मैं रोणा अंचा होंदी सी पर वड़े पुत्तर वज्जों सोई थी के मैनू बहादर बढ़न दी लोड है मुंडे रोंदे नी हुंदे, प्रामप्रिक सोच मुताबक मैं मुंडा नहीं सी मैंनू अपने अंदर मरदामा पंदा दिखावा करना पैना सी, जो मेरी अंदरोंच चला गया सी फिर एक स्टेज आई जो दो उनानू डॉक्टरा ने आल लाइफ स्पोर्ट सिस्टम देख कारन दी सिफारश केती जो इस नाजुक माड़ी हालत विच जुरूरी सी पर इस सिस्टम किसे न किसे तरां बेकार साबत होया कड़ी टिक टिक कार रही सी, बड़ा गुंजल दार मसला सी पर तिष्ट ता पर पूर अंतराश्टी प्रोग्रमा दे सद्ध्यां दे लंबी लड़ी मेरे सामने सी मैं बहुत अभिलाशी बन गई सी, एन्नी के उनानू ठुकरोना मेरे लिए संभब बन गया सी मोहावरेदार बुली चो, ओ डेमो कल्स दी तलवार वांग मेरे ती लटक रही सान जोद मैं हवाई अड़े वल चल पई ता सोच रही सी की मैं अपने पितानों आखरी बार वेख रही है की मैं उना दी सस्कार समय ही मुडांगी पहली कांफरंस बैंककॉक सी मैं पहली कतार चो बैठी सी लोग बोल रहे सन पर मेरे दिमाग चे कखवी नी सी पहरे है मैं लोबी चे चलेगी फुट-फुट के रोन लगी विवे कनांद ने मैनू देख लिया मेरे को लाया मैनू होसला दिता मैं सौनली जरा भी आखनी सी लाई मैं फोन ते लगा तर मुंबई दे संपरक्रिट सी जो तो मेरी चपकी ओन लगी तर ड्रोने सुपने आने अधी रात नू मैनू बिस्तरे तो उठा देता सी दूजी बार चपकी लगी ता मैं हवाई अड़े तो कारवाप सी दे रस्ते ते सी जो तो कुछ मिंटा माद मेरी आख को ली ता मैं प्रिंस मानू इंदर जो मेरे तो अगली सीटते बैठा सी और तो पुछेया कि की यसी बंबई पहुंच गया है उन्हें मेरे वल यहों देखे जो में मेरे दिमाग हेल गया होगी उन्हें कहा पैंट शांत रो दूजी कांफरेंस बारसी लोना विखे सी शामनों मैं राम बलास विखे टैल रही सी मैं पापा वास्ते कुछ खरीद ना अचाओं दी सी जिमें मैं वदेशी टूरां दोरान कुछ ना कुछ खरीद दी आ रही सी मेरे सामने दुख नाल पर नयांचे रा साकार होया मेरे तोफेद आउना लए की मतलब मेरी इच्छा होई के मैनू शेयर दी अंगलियां चो कोई जादू दी छड़ी लब जाई जिस नाल मैं उना दी जिन्दगी बचा सका मैं वापस होटल मुड़ी फुट-फुट के रोपे मेरी चिंता मेरे ते असर अंदाज हो रही सी मैं इक अंजानी तरती ते बिमार पेगी मैंनू एंबूलेंस दी हस्टाल जाना पे मैंनू नींदरे दे चटके लगदे मैं सोच दी जिमे मैं मर रही हुआ पर मैं अपनी हालत बारे अपनी परवार नू हने रेची रख्या होया सी जड़े मेरे पापा दी बिमारी कारण पहलनों ही बहुत दुफी सन मैं हस्ताल जपांच दिन रही थे फिर मुंबई परत गई पापा दी हालत बहुत बत्तर हो चुकी सी उना फिर भी मैंनू तीजी कांफरंस से जान तो ना रोक्या इक कांफरंस आस्टरिया दी राज्टा नी वियाना सी मैं ग्लोबली कुमकडबान चुकी सी मैं स्थिती नू तरक संगत कीता मैं ग्लोबल विलेज देवध गाटन ली सद्धी गई सी केडी तर्थी सी जित्थे किसी हीजडेन वजे आसनमान देता गया सी मैं अपने सुमूप आई चारे दा कांफरंस से जान सदकारी नी सी मैंनू ओना ते मान सी उसे समय मैं अपने पिता दे संपरक्च वी सी मैं कांफरंस विच चली गई पर मेरा दिल अजेवी मुंबईच सी जियोई कांफरंस खत्म है मैं वापस मुड़ पई मैं होरा नाल वेखन योग थामा वी वेखन ना गई जो वियाना दे इर्दगेर्दसान जो योरप दे सब तो सुंदर शेहरां चो एक खान मेरे पिता दी सेत वेच उतार चड़ा चल रहे आसी पाल च चंगे हुंदे अगले पाली मौद दे मूँवाल जांदे देस्दे साड़ा सौन दा सिलसिला गड़ बढ़ा गया कई राता हुंदे हैं जद उसी बिल्कुल भी सौन आपांदे ओ राता जद उसी सौन दा बंदबस कर दे ता स्वेरा होन वाला हुंदा कुकड़ दे बांग देन दा समा हुंदा इस सोच साड़ेली असैन योग हुंदी के किस्मत पापा नू साथ ठोंख हो लाएगी साथ अगस्ती शनिवार दी रात सी मैं शैर तो बार सी जो तो मेरी माता ने मैनू हबड़ें वांग फोन कीता थी मैनू जिन्नी चेती हो सके काराण ली कि है मेरे पिता जी मौत दे के नारे पहुंच चुके सान मॉर्फीन दा टीका वी बेसर साबत हो रहा सी मम्मी दी कॉल मेरे सिर्च खत्रे दी कंटी वां हुआ जरे सी की मेरे पिता दांत समा आ गया जोद मैं कारबॉन ची पूरा परवार ते मेरे कुछ चेले पापा दे द्वाले बैठे साथ वो पीड नाल करा रहे साथ ते रचानक चमतकारी हुई उना दी पीड काट गए वो कुछ ठीक मैसूस करन लगे मेरे गम नो काट करन ली मेरे चेले मैंनो बार ले गए जिती हैसी स्वेर देते नो जिताक बैठे शराब पीन दे रहे फिर मैं अपनी पैन नाल वापस आ गई उदी बेटी मेरे बिस्तरे ते पसर गई मैं अपनी पती जीनल खेड दी रहे अगला दिन एत्वार सी असार दे मीने दा आखरी दन सी महाराश्ट्र दे लोकाल ये दिन गट्री दे ना नाल जाने आ जान्दा सी क्योंकि बहुत सारी शराब पीन कारणो गट्र चे डिख दे सांते उत्ती सुते रहे इस तो बादिक मीने ली उना दे खान, पेन, मीट वगएरा दे पबंदी लग जान्दी सी जदो मैं चाद एक अपनाल माता दे कमरेच जान लगी तो मैंनो उच्ची उच्ची बुला रहे सान मैं पोड़ियां उतरी पापा अद मरी वस्थाच पहे सान ते माँ उना दियां छातियां नू रगड के मुड़ सुर जीत करन दी कोशिश कार रही सी शशी भी होते सी पापा दी सरी नाल बहुत सारी नालियां ट्यूबबान जुडियां सी कि मैं डार गई ते डॉक्टर नू फोन की था कि यसी तो अडे कुल मरीज नू लिया सक रहे हैं डॉक्टर ने किया लक्षमी जे मेरी सिला मननो तो मैं कहांगा बिर्द आदमी नू शान तीच मरन देना चाहिए उन्हों होर दवायां ते टीके अनल दुखी नहीं करना चाहिदा क्योंकि होनो कारगर साबत नहीं होन गिया आखरी फैसला तुसी ते तो अडे परवार ने लाने मैं पापा दे सराणी बैठ गई डॉक्टर देशा बध हुन समझा रहे सां कुझ वी इसी मैं अपने प्यारे पापा जी दे दुखांदा अंत चाहंदी सी पापा दी आखांच सोन पसरी होई सी ओया उनसी जिमें मैंनू आखरी होन राज्जू मैं जा रहा उन्टू मेरे वड़े पुत्तर वज्जों परवार्दा त्यान रखे मैं पापा दा हाथ अपने हथां चला लिया उन्हा अपनी आखां बंद कर लिया दीपक आया पापा बल देख्या थी मैंनू पास से लिया गया लक्ष्मी पापा चालव से हनो ने किया मैंनू नहीं सी पता कि एक अंग अठारवा पापा दी मौत दी खबर तेजी नल फैल गई सी रिष्थेदार ते दोस्त में तर बिना देरी दे काराउन लगे मैंनी सोच सकदी के कोई दूर नेड़ेदा जया रिष्थेदार जास बंदी होगे जो ना आया हो मैं यतीम मैसूस करन लगी असी पापा त साथी पित्ठन लगी विद्वा हो गई सी साधी जाती दी रसम है कि जो चितान वगनी दिखाएगा उनों पूरे ग्यारा दिन इकांच रहना पहेगा मैं नलमा समा अपने आपने गैर हाजर नहीं सी राख सकती क्योंकि पापा दी मौत नाल सबंदत कई कारवाईया मेरे कर इसलिए फैसला होया कि शशी चितान वगनी दिखाएगा ते मैं होर महत्त पूरन काम करांगी कोई कह सकता है कि अपने पिता दी चिखान वगनी दिखाना हो दी पुत्तर दाई काम मैं ही जड़े दा नहीं मैं दिलूं बहुत उदास सी मैं पापा दी जिएँ दे जिएँ नाल समा ना बता सकी ते हुण मैं अगनी दिखान दी मौके वी इनकारी सांग पापा दा ससकार हो गया साड़े बामनांच मौत दियां रस्माई नियां जियादा दी खर्ची लियां हन जिए व्यादियां रस्मा करना तिन पंड़त मुख तोर दी ससकार दियां रस्माने ब जिए कीटी हुन्दी ओदा खाना पो कोना वक्खरा हुन्दे। दस्वें देन्दे आंत्वेच परवार दे मेंबर विचली रूते। कपडेटे काने लादेन्दे हां दे नाई सिरांदी हजामत करदे। ग्यारुमãy धिन प्रिति पोज हुन्द जीनों नारायान बाल्ली देनानल जाणे आ जांदए पहलां ब्राहमणध खान दे हन् फिर दूज्य दे सब्ऱो मगरों कार दियाँ औरतां ब्राहमणद अनु तूफे दित्ते जांदी हन्द जीना नु दान वज्यों ले आ जांदे वो किसे भी चीज बारे मंग कर सकते हैं पूमी, कर, सोना, आद यो उना नू देना पैंदा है तो या फिर मिरते कादमी दिरू नू शांती नी मिलेगी है किनी ब्लैक मिलेंगे कुदर ती ना लोडा ले बहुत सारे तांदी लोड सी मुंबई तो बहुत दूर पापा दी रहाशी थां ते रस्मा करनी आ सान उसले सफर दा खर्चा भी करना पैना सी जो दो जियों दे सी तो ना दे मेडिकल दे बिल जे लखांच नहीं ता हजारंच जरूर सान उदो मेडिकल बिमा भी नहीं होंदा सी जो पैसा में बिक बॉस ते साच का सामना विचो कमाया सी वो फडी च लगा देता सी ते वो जे नगद नहीं सी मिल सागदा साडी कोलू दा अरलेन तोईलाव और कोई चारा नहीं सी पापा दी मौद दे चोवी गंठेयां दे अंदर अंदर मेरे ते मुसीबतां दा पार डिग पया सी मैं चंगे सजे सुआरे कपड़े पैने पैसे दी तलाश ले चाल पई हंजू मेरी अंगलां ते वहरे सान ते मेरी कीते हार शेंगार चे कोड रहे सान इन्हों हमदर्दी अखो जा लोकांच बनाई अपनी पल लोक पैसे देन तो भी आना कानी ना कर दे उन्हाने दिलों उदार देता आसी टिक टांक रीदियां अपने जदी नगरवल चल पई आसी गड़ी रहें गए ये इसलिए नहीं के इस जहास तो एज जहास तो सस्ता सफर सी सगोए इसलिए के दो दिना दी आत्रा दोरान थोड़ी बहुत तनाओ तो राहत मिलेगी खास करके मानो सुवक ते गड़ी गोरखपूर स्टेशन ते पहुंच गई कुछ रिष्टेदार स्टेशन ते लैंड ली आए छेती असी जद्धिकार वल चाल पए मैं देख्या कि वड़ीगिन ते इस फैद अमबैस्टर कारां लाल बत्ती वालियां सा डिकार दे नेडे खडियां सान जरान मान लाओ कि मैं जानके किन्नी गुंजलदार स्थिती छोवांगी कि इना कारां ते मंत्री मैंनू मिलना ये सान सारा शेहर है रान सी कि एक्तोबादिक मंत्री आके दिलासा दे रहा सी मेरे कुछ चेरे पाई नगर चरेंदे सान जो मेरे पिता दी वड़ीप्रा दे पुत्तर सान जी दी हाली विच मौत होई सी उधी पतनी जो जी जन्दा है मेरे माप्या नाल हार विली पंगा लई रखती सी पामयों साड़े बच्यां ली चंगी सी मेरे पिता दा छोटा प्रा मेरा चाचा जी दे तिन पुत्तर सान जिना दे नाम राम मोहन, श्याम मोहन, क्रिशन मोहन सान उधियां दो बेटियां बिंदू ते उर मिला सान हुन राम मोहन दी मौत होचुके सी श्याम मोहन साड़े सान जी पिरवार्दा वड़ा मुंडा समझया जान्दा सी येनों सी बड़ा भईया क्या के संभूत थुन्दे मेरे पिता ने कदे अपने ते अपने प्रादे बच्चेयांच फरक नहीं सी कीता वो शामोन नू अपना वड़ा पुतर समय दे सी पामे पापा दे बिमारी दोरान शामोन कदे बंबई पता लेड नहीं सी आया एही नई सी हुन सारा कभी लाए सोच के एकठा सी के असी उनानू नेमा दिखावांगे मैनों एस गल्दी पहलों इपनिक सी के इस करके गड़ी दे सफर दोरान में अपने मांते प्रानू संखेब च दस्दी आई सी उत्थे पहुंच के की केनाया तो की नई अजे भी तांग नजरीये देगवांडी श्यामों ते ओधी होर मेंब्रानी हाजरीच एक गल्लां करके उस उकसारे सान के की यो तो अनू जमीन दा हिसा देईगा पर असी पड़कार च ना आये मैं जे यां गपा मारनवाले आंदी नू पीर च एक एक चुपकरा आता यो अपने कामनाल मतलब रखान असी अपने पापा दी राख नाल लेया आयसी मेरे पापा दी आखरी इच्छा सी कि अपने जद्धी पुष्टी जगा ते ही मरन पर उना दी ये इच्छा ता पूरी नीसी हुई उन मातानी रस्मांकार च निबाया थे राख कार लेया आयसी उनानी कुझे च राख पाके खिड़की च राख देती सी कि फिर किसी नूँ शक्की नजरावली आउरत नूँ सुना दे हुए किया कि केविलो ही अपने पती दी इच्छा नूँ पूरी कर सकते जो व्यक्ती दे रुच्चे थे ना आ सके उधी नाशमांता नूँ एथी टिके रणा चाहिदे जदो तक पुवित्तर राख नू गंगाच वहाया नहीं जानदा अगले दिन असी गंगाच राख पॉंड ली वाराने सीवल चल पे शहीन ते श्याम मोन मेरे नालसन रस्ते च श्याम भहिया ने पापा दी मौत तो पहला ना मिलन दा अफसोस जाहर कीता मैं उन्हों जो हो गया उन्हों पुल जान दी अर्ज कीती पावनमां चाकी राख पॉंड ली में बरतनों उन्हों फड़ा देता मेरे दिमाग चो फेर अवाज आई कि ये कम भी परादिप उतन नहीं करना सी ना के हीजडे ने त्यसी किष्टीच पैर रखेया चालकाद विचाड़े लेगया सूरज छो प्रयासी मैं डुब्रे सूरजवल प्रार्थना ली हाथ जोडे होन सूरज डुब्रे असी कल फेर उदे होएगा पर पापा गये मुड वापस नहीं होंगे श्याम भाईया ने द्रियाच राख बहा देती द्रियाच राख में गल लई मैं रोपई पिता दी बची खुची यादवी में थो खुस गई सी जद मैं वापस परती ता सामने एक होर महत्त पूरणारी गलने मैंनों चंका देता रिती रिवाजा अनुसा और व्यक्ति दी मौत दस्वें दिन बाद कारदे कटो कट एक आदमीनों सिर्देवाल सफा चाट करा के टेंड़कटनी पैंदी है जिस नाल सूत तक जापर दूशत समेदा अंतु हुन दै पामे मैं हीजडा सी पर पापाली मैं हमेशा एक पुत्तर एक आदमी सी जिनू अपना वड़ा पुत्तर समेदे सांते वाडांदा त्याग करना मेरे ते मनस्सर करदा सी पामे मेरा देला जया करनू नहीं सी करदा सोच्चो एक हीजडा हजामत कीते सेर नू लैके किवें कुम सकदा सी पर मेरी दलील दे वजनू कोई नी सी देखदा ओ मैंनो किसे दी कहानी सनों दे जिने अपने पिता दी मौत तो बाद अपने यह मुच्छा दी शेव करण तो इंकार कर देता सी ते नतीज़ा जदो अपने पिता दी आखरी रस्मा करन लगया तो कोई शय है उदे रस्ते चावी तो रस्मा नो नी बाना सके ते फिर जदो नी शेव कर लगया तो सारा कुछ ठीक हो गया रस्मा पूरियां कीती हैं कि यहां ते पिता दी आत्मा अजाद हो गया फिर एक विचार मेरे दिमाग चाया मैं कि ते पढ़या सी कि युगी यक्षास किनर्स ते गंदरवानू अपने रिष्थेदार दी मौत ते शेव ने करोणी पैंदी मैं उत्थे जो वड़े कठे हो एसान उनानू दसिया कि मैं किनर्सी ते चलाकी कीती मेरी महान ग्यान ने उनानू परभावत कीता एक चिन वज्जो में वाळांदी एक लेटलू हा देती ग्यार्वे देन नरायन बाली नाल सूतक दा समा खतम हो गया सी स्वेरे तेन ब्राह्मन सा डेकार पहुंचे मैं सारी रितीरिवास आंतो चंगीतरान जानू सी ओनाली मैनू मुरुख भणाना संभव सी मिरे गुपाल चाचा ने शारा कीता रजू सारी रितीरिवास जान दे कोई सानू तो खानी दे सकता गुपाल चाचा दे शब्दानू ब्राह्मनाने समझली आसी एक दो कंटे चोनानी रस्मापूरियां कितियां शाम तक चले गया ओतो प्रांत पोजन त्यार सी कोई हजार दी करीब लोकेस बार खाना जाँ फीस्ट ली आये सन ये पापा दी मिशूरी बोल रही सी ये लोकां दा ओना उना प्रती प्यार ती सतकार दा प्रती सी पोजन वर तोन तो पहला तो फ्यानू बंडन दा काम सी जिमे मैं पहलां किया ब्राह्मन किसे वी चीज बारे कैन जा मांग करन दा अधिकार रख दे हन वो तो कोई इनकारी नी हो सकदा एउना दा विशेश अधिकार से पापा हमेशा कमीज दे पजामा पैन दे सन मैं ब्राह्मना नूए ल्याद दियां सन पापानू वखरी वखरी के समदिया मुंदरियां पौन दा शोक सी मैं प्रती बामन तिन ग्राम दी मुंदरी दे साब नाल उना लिखरी दियां सन फिर मैं हाथ जोड़ी उमीद कीती जो तोफ यसी दित्ती है उनानू खुशी नाल सभी कार कार लेंगे कोई अनू चेत मंग नहीं करनगे मेरी पैन दे सौरा साब जो रस्माच शामल हों लिए सनो ना मैंनू चौकस कीता कि ये ब्रामन जी अकाश मंग लें तेना दी मंग पूरी नहीं कीती जा सकती आसी फैसला कीता कि जदो ब्रामन मंग करे उन मैंनू इशारा करनगे के हाँ जा ना केना जे उजेद करनता सी उनानू कहांगे के सानो कुझ समा सोच्चन दी लोड है ते उना दी मंग नू रद कार दे आंगे मैं ब्रामना नू सोने दिया मुंद्रियां दितियां जेड़ी होर्तो फेज में चत्री, बैट दियां, चादरा, चपला लें उस सब कुझ उनानू दे दता उनाने इस मान सामब आते एक साइकल दे दस साजार दी मंग कीती मैं उना नू देनी वाली सी के मैं पैन दे सोरे ने ना करन दा मैंनू शारा केता मेरा गुर सिख्या मेरे फिर काम आया मैं ब्रह्मना नू दसिया के जदो उना दा हक तोफे लेन दा है तक किनर वज्जो मैंनू तोफे वापस लेन दा हक है इस करके सी साइकल देवांगे ते फिर वापस लेवांगे मैं ब्रह्मना ले बहुत चलाक साबत होई अखीर उना तोफे दे पैसे लए जो सी दित्ते सीतियों चल पै अंत असी मुंबई वापस आ गए पापा तो बिना कार खाली लग रहा सी पापा दी मित्तर ते रिष्टेदार साड़े को लओंदे रहे होली होली रोज मरा दी जिन्दगी शुरू होगी चोटा अंशुमन शशीदा बेटा जो पहला पापानू याद करदा रहेंदा सी होन पुल्दा जा रहे आसी ते अपनियां खेड़ां वल फेर तो रुची रहन लग पे आसी ते मेरी मातानू आम हालत वे चौन ते सब्तो ज्यादा समा लगा एक साल तो पापा दी लगातार सेवा करन कारके हुनो ना कुल करनली कुझ नहीं सी लगदा ते ओ दिनानू तक्का दे रहे सन ते केवल चोटा अंशुमनी सी जो मानू रुजाई रखदा सी तन्वाद